हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि जब लड़का लड़की के घर जाए लड़की को पसंद करने, यानी ऐसा होता है ना कि भाई फर्स्ट लड़का ही देखने जाता है लड़की को, उसके बाद आते हैं लड़की वाले लड़के को देखने। तो मेरे कई फ्रेंड्स ने ये रिक्वेस्ट की थी कि मैं ऐसी वीडियो बनाऊँ कि उसमें ये चंद बातें हों कि भाई जब लड़का ladki dekhne jaye तो कुछ ख़ास पॉइंट हो या कुछ ऐसी चीज़ें हों जिसका वो वो ध्यान रखे। तो ये मेरी वीडियो इसीलिए है कि जब आप ladki dekhne jayein तो चंद बातों का ख़्याल रखें, ज़्यादा नहीं तो इन बातों का तो ज़रूर ही ध्यान रखें, ख़्याल रखें, जिससे आपकी इमेज अच्छी बने और लोग आपको पसंद करें। चाहे आपको लड़की पसंद आए या ना आए, वो बात की बात है, लेकिन पहले जो हमारी इमेज है वो तो एक बढ़िया सी होनी चाहिए ना, ताकि लोग ये कहें कि भाई नेचर वाइज लड़का बहुत अच्छा था, बहुत प्यारा था। और हो सकता है किसी और रीज़न की वजह से या वो आपको रिजेक्ट कर दें, तो जब भी कोई बात नहीं। तो मेरा फर्स्ट पॉइंट आता है कि जब आप ladki dekhne jayein तो सबसे पहले अपने कपड़ों का यानी अपनी ड्रेस की तरफ ध्यान दें। ज़ाहिर बात है सबसे पहले लोग हमारे लुक को देखते हैं। जब हम आप जाएंगे ना लड़की वालों के घर, तो भाई लड़के के ऊपर सबकी नज़र उठती है, सब देखते हैं ना लड़की को, लड़के को कि भाई, भाई ये है, ये है लड़का, लड़का ये है। तो ज़ाहिर बात है तो आपके ऊपर जब वो नज़र जाएगी तो आपकी ड्रेस ऐसी होनी चाहिए कि बढ़िया सी लगे एकदम, मतलब ऐसी नहीं लगे कि आप टी शर्ट पहनकर चले गए और जीन्स पहनकर चले गए, तो एकदम अच्छा सा लुक नहीं आएगा। मेरे ख़्याल से मैं तो अपनी बात बताऊंगी कि जब आप देखने जाएं तो फॉर्मल ड्रेस में जाएं, यानी शर्ट और पैंट या ऊपर से हल्का सा वास्केट या कुछ भी, मतलब फॉर्मल जो होता है ना, एकदम फॉर्मल वाली ड्रेस होनी चाहिए आपकी, ताकि आप एकदम समझदार और सुलझे हुए इंसान नज़र आए। क्योंकि हर पेरेंट्स चाहता है कि उसकी लड़की एक समझदार इंसान से हो। अगर आपने ऐसे छिचोर वाले कपड़े पहन लिए तो कहेंगे भाई लड़का जो है वो मैच्योर नहीं है, ये हमारी बेटी का अच्छे से ध्यान नहीं रख पाएगा। तो इसलिए आपको चाहिए कि आप एक फॉर्मल कपड़े पहन कर जाएं, बहुत बढ़िया से लुक में। अपना हेयर स्टाइल जो आप रखते हैं, यानी सिंपल सा हेयर स्टाइल होना चाहिए और आप उसमें ड्रेस में जाएं आप। और फिर सेकंड नंबर पर आता है कि आपका उठने बैठने का तरीका कैसा है।
ज़ाहिर बात है कि अगर आप में मैनर्स नहीं होंगे और आपको उठने बैठने का तरीक़ा नहीं आएगा तो लोग आपको बदतमीज़ समझेंगे। तो आप वहाँ पर अपने आप को बड़े अच्छे सलीके से, ज़ाहिर बात है जब आपके आगे नाश्ता भी आएगा, यानी वो आपके आगे जो भी लगाएंगे, जो भी टी वगैरह जो भी कुछ वो आपके आगे लगाएंगे, तो उसको भी खाने का एक अंदाज़ होता है। तमीज़ के साथ आप वो खाइए, या आपका बैठने का अंदाज़ एकदम एकदम झड़क के नहीं बैठिए, आराम से बैठिए। टांग के ऊपर टांग रख कर नहीं बैठिए, टांगों को अपने पैरों को फैला कर नहीं बैठिए। तो वो बैड मैनर्स में आता है कि कोई आपके सामने बैठा हुआ है और आपने बिल्कुल टांगें सीधी करके बैठ गए। या बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं कि हमारे आव भाव से या हमारे बैठने से या हमारे चलने से लोग हमको नापसंद कर देते हैं। तो आपका उठने बैठने का तरीक़ा एकदम बढ़िया सा होना चाहिए, सलीके वाला होना चाहिए और तमीज़दार वाला होना चाहिए। और तीसरे नंबर पर आता है कि आपका बोलने का अंदाज़, यानी आप हर किसी से बात करेंगे, ज़ाहिर बात है आपकी होने वाली सास या होने वाले ससुर या जो भी होंगे वो आपसे कुछ ना कुछ तो पूछेंगे, कुछ ना कुछ बात करेंगे। तो आपको चाहे वो लोग पसंद ना आए, ऐसा हो सकता है ना कि आप वहाँ जाएं और आपको वो लोग ही पसंद ना आए और आपका मूड ऑफ आ जाए हो जाए। तो आपको अपना मूड ऑफ नहीं करना है, बल्कि अपने माइंड को बिल्कुल ठंडा रखना है और बहुत ही प्यार से बोलना है। चाहे अगर आपको वो पसंद नहीं आए, बाद में आप मना कर दीजिए, लेकिन उस वक्त अपने एक्सप्रेशन ऐसे नहीं दिखाइए कि वो आपको पसंद नहीं आए। यानी आप उनसे बात करें तो आपके फेस पर एक स्माइली होना चाहिए, एक स्माइली वाला फेस होना चाहिए और बहुत आराम से बोलना चाहिए, जल्दी जल्दी बात नहीं करनी चाहिए और हर एक से बहुत सलीके से, बहुत अच्छे से बात करें। जो भी वो पूछें आप उसका आंसर दें, या आप भी अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो उसको भी बहुत आराम से पूछिए, क्योंकि ये एक अंदाज़ होता है बोलने का जिससे लोग अ, मतलब अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये लड़का कैसा होगा, ये लड़का कितना तेज़ है या सही है, या देखो इसकी लैंग्वेज कितनी प्यारी है, लोग पसंद करते हैं। तो इसलिए मैं आपसे ये कहूँगी कि आप किसी से भी बात करें तो प्यार भरी मुस्कुराहट के साथ बात करें। और फोर्थ नंबर पर आता है कि जब आपको लड़की से मिलने के लिए अलग भेजा जाता है, यानी अक्सर यही होता है भाई आप दो बातें कर लें, भाई लड़का लड़की अपने बात कर सकते हैं और अलग रूम में या कहीं पर भी अलग मतलब आपको भेजा जाता है, तो आप लड़की से प्यार से बात करें, आराम से बात करें। और ऐसा भी कर सकते हैं आपके अपना सीक्रेट कोई भी राज़ हो, यानी अगर आप यहाँ तो आपने सिगरेट वगैरह नहीं पिया, लेकिन अगर आप सिगरेट पीते हो या कुछ और आपके अंदर एक सीक्रेट छुपा हुआ है, तो आप उस लड़की को बता सकते हो, ताकि लड़की अगर आपसे शादी करेगी तो आपकी खूबियों के साथ और आपकी ख़ामियों के साथ वो आपको अपनाएगी। ऐसा नहीं हो कि बाद में लड़की को पता चला कि आप सिगरेट पीते हो, पहले तो लोगों ने बताया कि भाई ये सिगरेट नहीं पीता और बाद में पता चली कि लड़का सिगरेट पीता है, तो उससे थोड़ा मन जो है ना वो दुखी हो जाता है। तो मैं आपसे यही कहूँगी कि जब आप, आप अकेले में लड़की से बात करें तो अपना राज़, अपना सीक्रेट जो भी हो बता दें, कोई बात नहीं है। अगर उसको आपको अपनाना होगा तो वो आपको इसी सच्चाई के साथ अपनाएगी, वरना वो आपको मना कर देगी। तो फ्रेंड्स, ये कुछ बातें हैं जो आप लड़की वाले के घर जाएं तो ये इस तरीके से अपना व्यवहार करें या अपने आप को प्रेजेंट करें, कुछ भी आप बोल सकते हैं, तो इस तरीके से आपको रहना है। बाद में घर आकर आप जो भी डिसाइड करें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जब देखने जाएं तो अपने एक्सप्रेशन ख़राब ना दें, अपनी इमेज ख़राब ना करें और अपन, अपने आप को नेचर वाइज आप ख़राब ना दिखाएं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और जिन्होंने Subscribe नहीं किया तो Subscribe करें और शेयर करें और कमेंट्स भी दें। बाय।